My dear students of class 6, आज जैसी करांगे word meanings the farmhouse cows day. First word है appreciate, appreciate दा मतलब हुनदा है किसे दी परशंसा करना या फिर किसे दी कदर करना. Loaf, loaf हुनदा है टुकड़ा, रोटी दा भी टुकड़ा हो सकता है या bread दा टुकड़ा हो सकता है. Loaf of bread असी आमतोरते यूज़ कार दे हैं. Third word is lump. Lump हुनदी है गंड या फिर जिमे के camel हुनदा है, उट हुनदा है, उट दी पिठते लंप बनिया हुनदा है, उसनों भी लंप कहनदे हैं. इस पार्ट दे विच लंप दा मतलब है lump of cheese, मतलब पनीर दा एक लंप, गंड टाइप बनिया. Fourth word is creature. Creature हुनदा है जीव. कोई भी जीव जनतु, कोई birds हो सकदेने, animals हो सकदेने, असी लोग जो इनसान हां, उननों भी creatures ही कहन दे हैं. Number five is moving. Moving मतलब hill दा होया, चाल दा होया. कोई चीज हिल जुल रही है, उसनों असी कहा माँगे के एh moving है. Sixth is cheese. Cheese, paneer. Number seven, delicious. कोई चीज टेस्टी है, स्वाध है, उसनों असी कहा माँगे, delicious. And last is underneath. Underneath मतलब किसे दे हेठा या थले. I hope लेसन पसंद आया होएगा. Like बटन ते क्लिक कर देओ. ते अपने valuable comments जरूर देओ, के तो अनुए लेसन के में दा लगा?